Hello friends, welcome to my channel VJINVESTMENT. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको bitcoin के बारे में बताने जा रही हूँ कि bitcoin kya hai, कैसे काम करता है, इसे कहाँ रखा जाता है, इसके फ़ायदे या नुकसान क्या है, कहाँ से इसे खरीदा जा सकता है वगैरह वगैरह। तो चलिए दोस्तों, थोड़ा डिटेल में जानते हैं bitcoin के बारे में। Bitcoin एक वर्चुअल करेंसी है, जैसे बाकी करेंसीज होते हैं जैसे कि रुपी, डॉलर वगैरह। ठीक उसी तरह से bitcoin भी एक डिजिटल करेंसी है। ये बाकी करेंसीज से बिल्कुल अलग है क्योंकि bitcoin को ना हम देख सकते हैं और ना ही हम उसे पैसों की तरह छू सकते हैं। Bitcoin का आविष्कार Satoshi Nakamoto ने 2009 में किया था और तब से ही इसकी लोकप्रियता बढ़ती जा रही है। Bitcoin एक डिसेंट्रलाइज करेंसी है, इसका मतलब इसे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, मतलब इसका कोई मालिक नहीं है, इसे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, जैसे कि बैंक, कोई सरकार इसे कंट्रोल नहीं करती। अब देखते हैं इसको कहाँ रखा जाता है। Bitcoin को हम सिर्फ ऑनलाइन वॉलेट में स्टोर करके रख सकते हैं। Bitcoin का इस्तेमाल कोई भी कर सकता है, जैसे हम सब इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। Bitcoin का यूज़ हम ऑनलाइन पेमेंट के लिए कर सकते हैं या कोई ट्रांजैक्शन के लिए कर सकते हैं। Bitcoin peer to peer network based पर काम करता है, जिसका मतलब है कि लोग एक दूसरे के साथ सीधा बिना किसी बैंक, क्रेडिट कार्ड या बिना किसी कंपनी के आसानी से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। Bitcoin को ट्रांजैक्शन में इस्तेमाल करने के लिए सबसे तेज़ और कुशल माना जाता है। आजकल बहुत से लोग bitcoin को अपना रहे हैं, जैसे कि online developers, entrepreneurs, non profit organisation और आजकल तो यूथ भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रही है। इसी वजह से bitcoin का यूज़ पूरी दुनिया में ग्लोबल पेमेंट के लिए किया जा रहा है। जैसे बाकी करेंसीज का इस्तेमाल हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए करते हैं तो बैंक के प्रोसेस को हमें फॉलो करना पड़ता है, तभी जाकर हम पेमेंट कर सकते हैं। और हमारे किए गए हर ट्रांजैक्शन का सीधा हिसाब हमारे बैंक अकाउंट में मौजूद रहता है, जिससे कि ये रिकॉर्ड रहता है कि पैसा कहाँ से और कितना खर्च किया गया है। लेकिन bitcoin का तो कोई मालिक भी नहीं है, इसलिए इसके साथ किए गए ट्रांजैक्शन एक पब्लिक लेजर, एक पब्लिक खाते में रिकॉर्ड रहता है, जिसे bitcoin ब्लॉकचेन कहते हैं। वहाँ पर bitcoin के साथ किए गए सभी ट्रांजैक्शन डिटेल स्टोर होकर रहते हैं और वही ब्लॉकचेन इसका प्रमाण होता है कि ट्रांजैक्शन हुआ है या नहीं। Bitcoin की वैल्यू कम या ज़्यादा होती रहती है क्योंकि इसको कंट्रोल करने के लिए कोई अथॉरिटी नहीं है, इसीलिए इसकी वैल्यू इसके डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से ऊपर नीचे होती रहती है। तो दोस्तों, चलिए देखते हैं कि अब ये bitcoin वॉलेट क्या है। Bitcoin को हम सिर्फ इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर करके रख सकते हैं। Bitcoin वॉलेट बहुत से प्रकार के होते हैं, जैसे कि desktop wallet, mobile wallet, online web based wallet, hardware wallet. इनमें से एक का यूज़ करके हम इसमें अकाउंट बना सकते हैं।
ये वैलेट हमें एड्रेस के रूप में एक यूनिक आईडी देता है। जैसे कि अगर आपको bitcoin खरीदना या बेचना है तो आपको bitcoin वैलेट की ज़रूरत पड़ती है, और अगर आप bitcoin बेचते हैं तो उसके बदले में आपको जितने भी पैसे मिलते हैं वो आप अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र bitcoin वैलेट के ज़रिए करवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब थोड़ा bitcoin खरीदने के बारे में भी जान लेते हैं। जैसे कि आप सबको लग रहा होगा कि bitcoin की कीमत लाखों में है तो हमें पूरे पैसे देकर एक bitcoin खरीदना होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसे हमारे भारत में एक रुपये में सौ पैसे होते हैं, ठीक उसी तरह एक bitcoin में दस करोड़ सैटोशी होते हैं। आप चाहे तो bitcoin की सबसे छोटी रकम सैटोशी खरीद सकते हैं। ऐसे धीरे-धीरे एक या उससे ज़्यादा bitcoin जमा कर सकते हैं। जब आपके पास bitcoin मौजूद हो जाएगा और उसका प्राइस बढ़ जाएगा तो आप उसे बेचकर ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। bitcoin कमाने का दूसरा तरीका है कि अगर आप ऑनलाइन किसी को कोई सामान बेच रहे हैं, उस खरीदार के पास अगर bitcoin है तो उससे आप अपने सामान के बदले में bitcoin ले सकते हैं। तो इस तरह से आपके पास bitcoin आ जाएगा। आप चाहे तो बाद में उस bitcoin को दूसरे व्यक्ति को ज़्यादा दाम में बेचकर मुनाफा भी पा सकते हैं।
तो चलिए अब जानते हैं bitcoin के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। यहाँ पर आपका ट्रांजैक्शन फ़ी क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के पेमेंट के मुकाबले काफ़ी कम है। bitcoin को आप दुनिया में कहीं भी और कभी भी भेज सकते हैं बिना किसी परेशानी के। यहाँ पर bitcoin का अकाउंट ब्लॉक नहीं होता। जैसे कभी-कभी किसी वजह से बैंक हमारे अकाउंट, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड को ब्लॉक कर देता है, तो वो समस्या यहाँ नहीं होती। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए bitcoin invest करना चाहते हैं तो आपको इससे काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि ऐसा रिकॉर्ड में देखा गया है कि bitcoin की कीमत जो है वो लगातार बढ़ रही है, तो आगे चलकर हो सकता है आपको इससे बहुत फ़ायदा मिले। अब बात करेंगे bitcoin के नुकसान के बारे में। जैसे कि हमने इस वीडियो में पहले भी बताया है कि bitcoin को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, कोई अथॉरिटी, कोई बैंक, कोई सरकार इसे कंट्रोल नहीं करती। इसका मतलब ये है कि इसके डिमांड एंड सप्लाई के रूल की वजह से इसकी कीमत जो है वो काफ़ी ऊपर नीचे होती रहती है। इस वजह से रिस्क काफ़ी हो जाता है। अगर आपका अकाउंट कभी हैक हो जाता है तो आपके सारे bitcoin आप खो देंगे, इसे वापस नहीं लाया जा सकेगा, इसमें आपकी मदद भी कोई नहीं कर सकेगा। तो ये नुकसान है bitcoin यूज़ करने के।
तो दोस्तों, जब तक bitcoin पर कोई क्लियरिटी या थोड़ी ट्रांसपेरेंसी नहीं आ जाती तब तक इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें। अगर कल को कुछ कम ज़्यादा हो जाता है या फिर आपके bitcoin खो जाते हैं तो आपके लाइफ पे इसका असर ना पड़े, इतना ध्यान रखें। तो दोस्तों, अगर आप bitcoin में invest करना चाहते ही हैं तो ज़ेबपे, wazirx जैसे कुछ स्क्रीन पे दिए गए एक्सचेंजेस हैं, उसके थ्रू आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्ट करने से पहले एक अच्छे एडवाइज़र की सलाह ज़रूर ले लें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.